नमस्कार, BYJU'S Exam Prep IAS Hindi में आपका स्वागत है। प्रस्तुत है दैनिक क्विज। पहला प्रश्न आपके समक्ष है, निम्नलिखित कथनों में से किसमें मिशन LiFE का सर्वोत्तम विवरण प्रदान किया गया है? यह धारणीयता के प्रति सामूहिक दृष्टिकोण में बदलाव के लिए त्रिस्तरीय रणनीति के माध्यम से जलवायु परिवर्तन से निपटने की एक पहल है। यह जैव विविधता की रक्षा करने तथा गंभीर रूप से लुप्त प्राय, लुप्त प्राय और संकटग्रस्त जीवों की मृत्यु दर को कम करने के लिए सरकार की एक पहल है। यह व्यावसायिक यौन शोषण के लिए होने वाले तस्करी पीड़ितों के बचाव, पुनर्वास और पुनः एकीकरण के उद्देश्य से एक पहल है कि यह यौन कर्मियों और यौन शोषण पीड़िता महिलाओं को तकनीकी या व्यावसायिक प्रशिक्षण प्रदान करने के लिए सरकार की एक पहल है। मिशन LiFE के संदर्भ में आप ये ध्यान रखेंगे कि हाल ही में भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटेरस के द्वारा मिशन LiFE, जिसे लाइफ स्टाइल फॉर एनवायरनमेंट यानी पर्यावरण के लिए जीवन शैली कहा जा सकता है, उसे लॉन्च किया गया। आपको ये ध्यान रखना है कि यह एक वैश्विक कार्य योजना है जिसका उद्देश्य पृथ्वी ग्रह को जलवायु परिवर्तन के विनाशकारी परिणामों से बचाना है। यह सततता के प्रति सामूहिक दृष्टिकोण को बदलने के लिए त्रिस्तरीय रणनीति के माध्यम से जलवायु परिवर्तन से निपटने की एक पहल है, जिसके तहत पृथ्वी ग्रह के तिहरे संकट यानी जलवायु परिवर्तन, प्रदूषण और जैव विविधता के नुकसान से बचने का प्रयास किया जाने वाला है। इस रूप में आप ये देख सकते हैं मिशन LiFE के संदर्भ में सही उत्तर हो जाएगा हमारा ए। आज के पत्र सूचना कार्यालय में इससे संबंधित खबर प्रकाशित हुई है। दूसरा प्रश्न आपके समक्ष है, संपूर्णानंद दूरबीन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह नैनीताल में मनोरा शिखर पर स्थित है। यह दुनिया का सबसे शक्तिशाली एक्सरे टेलीस्कोप है। शनि के चारों ओर नए वलयों की खोज और यूरेनस के वलय कुछ ऐसे सफल विज्ञान परिणाम हैं जिनमें इस दूरबीन का योगदान है। आपको ये बताना है कि दिए गए कथनों में से कौन सा या से गलत है या है। आपके विकल्प हैं केवल एक कथन, केवल दो कथन, सभी तीनों कथन, कि इनमें से कोई भी नहीं। संपूर्णानंद दूरबीन के संदर्भ में आप ये ध्यान रखेंगे कि ये उत्तराखंड में नैनीताल के पास मनोरा शिखर पर अवस्थित एक विश्व स्तरीय दूरबीन है। इसका व्यापक रूप से उपयोग ग्रह, क्षुद्र ग्रह, धूमकेतुओं के ऑप्टिकल अवलोकन के साथ ही तारा समूह आदि की पहचान के लिए भी किया जाता रहा है।
इस दूरबीन यानी टेलीस्कोप के द्वारा कुछ महत्वपूर्ण विज्ञान परिणाम संबंधी योगदान भी किए गए हैं, जैसे कि शनि के चारों तरफ नए रिंग्स यानी वलयों की खोज, साथ ही यूरेनस के वलय आदि भी इसका महत्वपूर्ण योगदान है। इस रूप में इसे एक महत्वपूर्ण विश्व स्तरीय दूरबीन माना जाता है। हालांकि यह दुनिया का सबसे शक्तिशाली एक्सरे टेलीस्कोप नहीं है और चूंकि हमें इसमें गलत कथन की पहचान करनी है, इसलिए इसमें केवल दूसरा कथन यानी एक कथन हमारा गलत है और इस रूप में हमारा सही उत्तर हो जाएगा ए, केवल एक कथन। आज के पत्र सूचना कार्यालय में इससे संबंधित खबर प्रकाशित हुई है। अगला प्रश्न आपके समक्ष है, पखरो टाइगर सफारी परियोजना निम्नलिखित में से किस रिजर्व में शुरू की जा रही है? पक्के tiger reserve, Bandipur tiger reserve, Jim Corbett tiger reserve की Kanha tiger reserve. Pakhro tiger safari परियोजना के संदर्भ में आप ये ध्यान रखेंगे कि इसे जिम कॉर्बेट टाइगर रिजर्व में प्रारंभ किया जा रहा है। हालांकि वन सर्वेक्षण की एक रिपोर्ट के अनुसार कॉर्बेट टाइगर रिजर्व में प्रस्तावित पखरो टाइगर सफारी परियोजना के लिए 6000 से अधिक पेड़ों को अवैध रूप से काटा गया है। पखरो टाइगर सफारी 106 हेक्टेयर के क्षेत्र में फैली होगी और जब ये पूरी हो जाएगी तो ये उत्तराखंड राज्य की पहली टाइगर सफारी होगी जिसमें 100% विजिबिलिटी यानी 100% दृश्यता सुनिश्चित करने के लिए बाड़ों में बाघ होंगे। इस रूप में हमारा सही उत्तर हो जाएगा C, Jim Corbett tiger reserve. आज के द हिंदू में इससे संबंधित खबर प्रकाशित हुई है। अगला प्रश्न आपके समक्ष है, निम्नलिखित में से कौन सा जिनेवा कन्वेंशन युद्धबंदियों पर लागू होता है? आपके विकल्प हैं पहला जिनेवा कन्वेंशन, दूसरा जिनेवा कन्वेंशन, तीसरा जिनेवा कन्वेंशन की चौथा जिनेवा कन्वेंशन। जिनेवा कन्वेंशन 1949 और उनके अतिरिक्त प्रोटोकॉल अंतर्राष्ट्रीय संधियां हैं जिनमें युद्ध की बर्बरता को सीमित करने वाले सबसे महत्वपूर्ण नियमों को शामिल किया गया है। ये मुख्य रूप से ऐसे लोगों की रक्षा करने से संबंधित अंतर्राष्ट्रीय संधियां हैं जो युद्ध में भाग नहीं लेते, जिनमें नागरिक, चिकित्सक, सहायता कार्यकर्ता शामिल हैं। साथ ही इनमें ऐसे लोगों को भी शामिल किया जाता है जो अब लड़ नहीं सकते, जैसे कि घायल, बीमार, टूटे हुए जहाज के सैनिक, युद्धबंदी आदि। इसके संदर्भ में जो पहला जिनेवा कन्वेंशन है वह युद्ध के दौरान जमीन पर घायल और बीमार सैनिकों की रक्षा करता है। दूसरा जिनेवा कन्वेंशन युद्ध के दौरान समुद्र में घायल बीमार और जलपोत क्षतिग्रस्त सैन्य कर्मियों की रक्षा करता है, जबकि तीसरा Geneva convention prisoner of war यानी युद्धबंदियों पर लागू होता है। इसी प्रकार से चौथा जिनेवा कन्वेंशन कब्जे वाले क्षेत्र सहित नागरिकों को सुरक्षा प्रदान करता है। इस रूप में आप ये देख सकते हैं युद्ध बंदियों पर लागू होने वाला जिनेवा कन्वेंशन है तीसरा जिनेवा कन्वेंशन, और इस रूप में हमारा सही उत्तर हो जाएगा सी। आज के इंडियन एक्सप्रेस अखबार में इससे संबंधित खबर प्रकाशित हुई है। हाल ही में यूक्रेन और जर्मनी ने रूस पर स्कोच्ड अर्थ टैक्टिक्स यानी स्कोच्ड अर्थ रणनीति को अपनाने का आरोप लगाया है। यह एक रणनीति ऐसी रणनीति है जो ऊर्जा आपूर्ति, पुल, सड़क, रेलवे लिंक आदि सहित दुश्मन द्वारा उपयोग की जा सकने वाली किसी भी चीज को नष्ट करने का प्रयास करती है। इसे इसलिए अंजाम दिया जा सकता है ताकि दुश्मन या आक्रमणकारियों के द्वारा देश के संसाधनों का उपयोग ना किया जा सके। हालांकि जिनेवा कन्वेंशन के तहत इस प्रकार की रणनीति पर प्रतिबंध लगाया गया है। अब हम UPSC के द्वारा 2014 में पूछे गए प्रश्न को देख लेते हैं। आपका प्रश्न है, दक्षिण पूर्व एशिया में दक्षिण से उत्तर की ओर जाने पर नीचे दिए गए नगरों का सही स्थिति क्रम क्या है? बैंकॉक, हनोई, जकार्ता कि सिंगापुर? आपको दिए गए कूट का प्रयोग करके सही उत्तर का चयन करना है। आपके विकल्प हैं चार दो एक तीन, तीन दो चार एक, तीन चार एक दो की चार तीन दो एक। दक्षिण पूर्व एशिया के इन शहरों को आप इस मानचित्र में देख सकते हैं। इसके तहत आपको विभिन्न देश दिखाई देंगे जिसमें इनकी राजधानियां भी दी गई हैं, जैसे कि इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता को आप देख सकते हैं, आप सिंगापुर को देख सकते हैं, आप थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक को देख सकते हैं, साथ ही आप वियतनाम की राजधानी हनोई को भी देख सकते हैं। यदि हम इन राजधानियों को दक्षिण से उत्तर की ओर स्थिति क्रम में लगाएं तो आप ये देख सकते हैं सबसे दक्षिण में होगी जकार्ता और सबसे उत्तर में होगी हनोई। इस रूप में हमारा सही उत्तर हो जाएगा सी तीन चार एक और दो, जिसमें जकार्ता सबसे दक्षिण में आप देख सकते हैं और साथ ही इसमें दूसरे नंबर की हनोई को सबसे उत्तर में रखा जा सकता है, यानी हम सही कह सकते हैं उत्तर है हमारा सी। अब हम Fact of the Day आज के तथ्य की बात कर लेते हैं, जिसमें हम बात करेंगे वायरल स्पिल ओवर पर, जो आज के इंडियन एक्सप्रेस अखबार में प्रकाशित हुआ है। अनेक वर्षों से जलवायु परिवर्तन के नकारात्मक प्रभावों को देखा जा रहा है। इसमें अविश्वसनीय मौसम से फसल की पैदावार में बदलाव से लेकर प्रजातियों के विलुप्तीकरण के उदाहरण देखे जा रहे हैं।
अब एक नए शोध के अनुसार आगे आने वाले समय में इसका एक और नकारात्मक प्रभाव वायरल स्पिल ओवर के रूप में देखा जा सकता है, जो आगे आने वाले वर्षों में नई महामारियों का कारण बन सकता है। यदि हम वायरल स्पिल ओवर को समझने का प्रयास करें तो सबसे पहले तो आपको ये समझना है कि इसका संबंध वायरस से है। वायरस इस पृथ्वी पर सबसे प्रचुर मात्रा में मौजूद हैं, लेकिन उन्हें वृद्धि करने के लिए एक होस्ट यानी मेजबान की कोशिका को संक्रमित करने की आवश्यकता होती है। शोध के अनुसार ये वायरस या मेजबान संबंध एक निश्चित वातावरण के भीतर अपेक्षाकृत स्थिर रहता है, जिसमें तापमान या स्थितियों के बदलने पर वायरस निष्क्रिय हो जाते हैं या समाप्त हो जाते हैं। हालांकि जलवायु परिवर्तन के प्रभावों के चलते वैज्ञानिकों को यह आशंका है कि वायरस एक होस्ट में रहते हुए ही यानी एक मेजबान में रहते हुए ही एक दूसरे मेजबान को काफी तीव्रता से संक्रमित कर सकते हैं और इस प्रकार से वह स्थायी रूप से संचारित हो सकते हैं। यह एक ऐसी प्रक्रिया है जिसे वायरल स्पिल ओवर के रूप में परिभाषित किया गया है। इसके माध्यम से वायरस एक मेजबान में रहते हुए दूसरे मेजबान तक सतत रूप से संचारित होंगे, जिससे उनकी लगातार प्रधानता बनी रहेगी और नवीन प्रकार की महामारियां देखी जाएंगी। वैज्ञानिकों के अनुसार जैसे जैसे तापमान बढ़ रहा है वैसे वैसे ग्लेशियरों का पिघलना भी बढ़ रहा है और इससे पहले से बर्फ में फंसे वायरस और बैक्टीरिया के नए मेजबान खोजने की आशंकाएं बढ़ती जा रही हैं। विद्वानों के अनुसार जलवायु परिवर्तन से प्रजातियों की श्रेणियों और उनके भौगोलिक वितरण में भी लगातार बदलाव आ रहे हैं। इससे ऐसे वेक्टर सामने आ सकते हैं जो वायरल स्पिल ओवर में मध्यस्थता कर सकें, जिससे इस प्रकार की घटनाएं भविष्य में और गंभीर हो सकती हैं। BYJU'S Exam Prep IAS के आज के अंक में फिलहाल इतना ही। धन्यवाद।